इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने स्मार्ट टीवी में जो यहाँ पर S D R D V R में से निकल कर एच डी एम आई आती है, इसको हम कनेक्ट करेंगे अपने स्मार्ट टीवी में और चलाएंगे अपने सी सी टी वी कैमरास को। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख लीजिए, यहाँ पर इस तरीके से आपको ये केबल मिल जाएगी। ठीक है, जो आपको यहाँ पर अपने आ, लगानी है आ, स्मार्ट टीवी के अंदर, या टीवी कोई सा भी हो जिसमें H D M I port लगने की जगह होगी, वहाँ पर ये इजीली चल जाएगा। तो सबसे पहले हम जो है यहाँ पर पीछे की जगह देख लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, और ये जो है आपको डी वी आर में से लेकर आना है, ऐसा नहीं कि कहीं से भी ले आएंगे। देखिए तीन चार पोर्ट आपको दिख रहे हैं, उनमें से दो पोर्ट यहाँ पर एच डी एम आई के हैं, तो दोनों में से किसी में भी लगा लीजिए। देख लीजिए ये हमने लगा दिया है पोर्ट। अब हमें क्या करना है अपने एंड्रॉयड टीवी में, इसे हमें यहाँ पर जो है यहाँ पर फिर सेटिंग्स करनी पड़ेगी कुछ। तो देख लीजिए आप यहाँ पर क्या सेटिंग्स करते हैं। एच डी एम आई जो है अब हमारे डी वी आर के अंदर कनेक्टेड है एक, और ये यहाँ पर जो है हमारे जो है कनेक्टेड होगा अब टीवी के अंदर से। तो कुछ सेटिंग्स हमें करनी पड़ेगी, उसके बाद H D M I port लगाना पड़ेगा हमारे एंड्रॉयड टीवी के अंदर, तब जाकर ये यहाँ पर चलेगा। तो हम यहाँ पर इसे पहले रन करने देते हैं, चलने देते हैं, उसके बाद देख लीजिए कि क्या करना पड़ेगा हमें आ, उसके बाद लगाने के बाद। अब यहाँ पर ये चालू हो चुका है। अब हमें ऊपर की ओर जाना है, ठीक है, और यहाँ पर हमें साइड में जाना है इस वाले आइकन पर। देखिए यहाँ पर दिख रहा होगा। इसी तरीके से आपको रिमोट में भी ये वाला बटन दिखेगा ज़रूर, ठीक है, चाहे इसको दबा दीजिएगा चाहे वहाँ पर ले जाइएगा। ठीक है, इसे इनपुट पर टिक करिएगा। इनपुट पर टिक करने के बाद यहाँ पर जो एच डी एम आई एक दो तीन मिलेगी आपको, इससे भी ज़्यादा मिल सकती है आपको एल ई डी के अंदर, या इससे भी कम मिल सकती हैं। लेकिन जो यहाँ पर अभी ये आ, जो है यहाँ पर इसमें कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है क्लिकिंग का ऑप्शन, बट इसमें ये ज़्यादा जो है आ, जो है यहाँ पर दिखाई दे रही है, तो इस पर हमें टिक कर देना है। तो क्लिकेबल पर टिक करना है और हमारे यहाँ पर कैमरा वगैरह चल जाएंगे। तो ये प्रोसेस रहता है इसका सिंपल सा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।